प्रेस कॉंफरेंस का बिसे मैं आपके समख्छ रख रहा हूँ जैसे कि आपको मालुम है कि आज हम लोगों ने इस देश के प्रधान मंत्री जी के साथ वीडियो कॉन्फरेंसिंग में हम लोग सामिल रहे और दूसरे लॉकडाउन की इस्तिती पर चर्चा हुई कई राजियों ने अपनी अपनी बाते रखी और चुकि इस वीडियो कॉन्फरेंसिंग में समय के अभाव में साइध हमें बात रखने का मौका नहीं मिल पाया और इसको लेकर हमने कल भी कल ही परधान मंत्री जी को एक पत्र भी लिखा था जिसमें हमने आगरह भी किया था कि हमें कुछ समय दिया जाए बोलने के लिए और अगर कतिपय कारणों से समय नहीं निकलता है या समय नहीं मिल पाता है तो ऐसे इस्तिती में हमारे इस पत्र को आज के वीडियो कॉन्फरेंसिंग का हिस्सा बनाये जाए और जो हमने पत्र लिखा है वो पत्र हुबहू हमारे साइट पर वेब साइट पर अपलोट कर दिया गया है जहां आपको उपलब दोगा उसका कुछ सार मैं आपको बता देना चाहरा हूं जो हमने मुख्य बिंदू उस पत्र में लिखा है चर्चाएं सभी राजियों ने किया सभी मौजुदा बदलते हलात पर भी लोगों ने बातों को रखा हमने जो पत्र लिखा है उसमें मुल रूप से जो हमने रेखा कि किया है कि जारखन राज को भारत सरकार के द्वारा दिया जा रहा है या देश को दिया जा रहा है दिसा निर्देसों को अनुपालन करने में लगता है कि हमें इसकी सजा मिल रही है हम धारखन्डियों को इसका सजा मिल रहा है वो आपको आपके मन में सवाल होगा वो कैसे है आपको मालूम होगा हम लगतार इस बात को कहते आ रहे हैं कि हमारे बहुत बड़े पैमाने पर इस देश के विबिन राजियों में छातर छात्राएं सिख्षा गरहन कर रही है विबिन राजियों में हमारे बड़े पैमानों के लाखों के संख्या में मजदूर फसे पड़े हैं और हम उनको लाना भी चागते हैं लेकिन भारत सरकार के ग्रिह मंतराले से जो आर्देश निर्गत हुआ है कि तीन मैं तक अंतर राजियों की आवागमन में पूरी तरीके से रोख है और उसमें जो भी उलंगन करेगा उस पर आपदा परबंदन कानून 2005 के तहट कारवाई भी की जाएगी यह अस्वा सुप से हमें भारत सरकार का निर्देश है हमने उन्हें पत्र के माध्यम से कहा है केंद्र सरकार द्वारा लगाएगे इस रोख के कारण हम बड़े पैमाने पर फसे मजदूर छात्राओं को वापस नहीं ला पा रहे हैं जबकि कुछ राजिज भारत सरकार के दिशा निर्देशों का उलंगन भी कर रहे है और इस पर केंद्र सरकार बिलकुल मौन है मैं थोड़ा सा इससे परेशान हूँ आखिर ऐसा हो रहा है तो केंद्र सरकार मौन क्यों है मैं यह जानना चाहता हूँ और अंतराजी आवगमन भी हो रहा है जो लगभग आपके चैनलों के माध्यम से अगवारों के चैनलों के माध्यम से दिखाया भी जा रहा है खबरों में छब भी रही है अगर केंद्र सरकार को ऐसा लगता है कि परवासी मजदूरों को बिवीन राज्यों के छात्र छात्राओं को अपना घर वापस देना वापस जाने देना चाहिए तो मुझे लगता है इस पर केंद्र सरकार को कोई दिशा निर्देश जारी करना चाहिए नहीं तो मुझे लगता है कि ये तो सरासर केंद्र सरकार के दिशा निर्देशों का उलंगन होगा हमने यह भी कहा है कि राजसरकार अपने बल पर इतने बड़े पैमाने पर देश के विभिन राज्यों में चाहे वो कोटा हो, हैदराबाद हो, बैंगलोर हो, उडिसा हो, बंगाल हो या और भी राज्यों में फसे छात छात्राओं मजदूरों को लाने में सक्षम नहीं है, ऐसे इस्थिती हमारी नहीं है अधा केंदर सरकार एक तो पहले अपने आदेश को बदले, ताकि हम बैधानिक तरीके से मजदूर छात छात्राओं को लाने का काम कर सकते हैं और हम कानून तोड़कर यह काम नहीं करना चाहते हैं, हमारा यहीं एक उग्देश है दूसरी बात हमने कही है कि केंदर सरकार यह भी तै करे और यह भी बताए जो बाहर फसे मजदूर छात छात्राओं को किस परकार जारखंट वापस लाया जा सकता है कोई असाम में है, कोई जम्मू कास्मीर में है, कोई हैदराबाद में है, कोई बैंगलोर में है कोई कोटा में है, कोई राजस्थान में है, कोई उडिसा में है ऐसे अनिक हो जगा, किस तरीके से चीजों को हम ला सकते है और हमने यह निर्णे लिया है, कि केंद्र सरकार के निर्देशों का पूर्ण रूप से पालन हम करेंगे तथा उनके अस्तर से इंट्रे स्टेट मुव्मेंट पर लगाए गए रोक समाप करने संबंदी संबंदित आदेश निर्गत होने का इंतिजार भी हम करेंगे अगर ऐसा कोई निर्देश नहीं आता है तो हम अन्य विकल्पों का भी हम सहरा लेंगे ताकि उन लोगों को हम अपने राज में ला सके ये एक बिसे हुआ दूसरा बिसे आपके समक्ष रखना चाहता हूँ आपको मालू है कि राज में करूना संक्रमित लोगों की संख्या बढ़ रही है लेकिन इससे घबडाने और चिंतित होनी क्या हो सकता नहीं है बलकि हम अधिक से अधिक संख्या ढून पाएं ताकि हम इस संक्रम्मन को पहचान कर बचाओ के रास्ते निकाल पाएं आज इसलिए सरकार की विवस्था ने इस संक्रम्मन में करोना पोजिटिव लोगों को ढूनने में जो गती दिखाई है जो पहचान करने का काम किया गया है ये रास्तरकार के लिए काफी मतलब कहा जाए अभी बहुत ज़्यादा खुस होनी की जुरूत तो नहीं है लेकिन संतोस जनक बात है और हमारी ये चिंता है कि जल्द से जल्द राज के हर कोने से ऐसे लोगों की पहचान की जाए जो लोग संकर्मित हैं तथा उन्हें समुदाई से अलग रह करके उनके लिए उचित इलाज की विवस्था उनके लिए किया जा सके है आज इस संकर्मन को रोकने के लिए हमने कुछ बड़े फैसले भी लिये हैं पहला फैसला वो यह है कि दो दिन पहले जो भारत सरकार ने लोगडाउन में रियायत देने की कुछ स्रिनी की दुकान खोलने का जो निर्देश दिया है हमने उसे लागू नहीं करने का फैसला लिया है जिस तरीके से संकर्मन हमारे यहां जिस तरीके से संकर्मित लोग की तादाद अचानक बढ़ रही हैं गट रही हैं ऐसे स्थिति में तीन मैं तक राज के किसी भी छेत्र में भारत सरकार के इस रियायत के आलोग में किसी प्रकार की कोई दुकानों को खोलने की इजाज़त या अनुमती नहीं दी जाएगे लेकिन लॉकडाउन के दौरान पूरू में जो खुली रही दुकान वो खुलती रहेंगे दूसरा आज हमने जो विश्यस रुप से राज के अंदर सबसे चर्चित छित रहा है पुरे राज के अंदर में हिंद पिड़ी को लेकर तमाम कोशिसों के बावजूद हमने यह पाया कि राज के विविन छेतरों से पाये जा रहे हैं करोना संक्रमित का जुडाओ या मुवमेंट कहीं न कहीं हिंद पिड़ी से हो रहा है इसका मतलब हमारे हिंद पिड़ी के जो हमारे वासी हैं वो आज किसी कारण से हिंद पिड़ी से निकल कर दूसरे जगों में जा रहे हैं जहां वहां पर भी लोगों को खत्रे में डाना है आप लोगों से आगरा है हमारे तरब से हिंद पिड़ी के लोगों से मेरा करबत प्रार्थना है कि आप लोग जहां है वहीं रहे अभी संकरमन का समय है सरकार पूरी लगन के साथ आप लोगों के बीच में आप लोगों के संकरमन की स्थिती को जाचने परखने के लिए जाच दल जा रही है लगातार दिन रात करमचारी पदादीकारी डॉक्टर नर्स लगातार आपके इन छेतरों को करोना मुक्त करने की दिसा में आगे बढ़ रही है और ऐसी हालात में आप इधर उदर जाकर के और भी लोगों को संकर्मित कर और भी जगाओं के लोगों की जान खत्रे में डाल रहे हैं किर्पया ऐसा ना होने दे आज ऐसी हालात को देखकर हमने ये निर्णे लिया है कि हिंद्पिडी छेत्र में अब CRPF की निगरानी में वो छेत्र रहेगा और उहाँ पर पूरी तरीके से आवा जाही जो बाहर कोई बेडो चला गया कोई गड़वा चला गया कोई कहीं चला गया ये अब इसे रोकना पड़ेगा तब ही हम ये संक्रमन में से लड़ सकते हैं अब पूरी तरीके से ये रोक लग जाएगा और इसके साथ साथ राचिक के अंदर आने वाले बाहर जाने वाले जितनी भी सिमाएं हैं सडकें हैं उनको पूर्ण तरीके से सिल कर दिया जाएगा और नियमा अनुसार ही अनुमाने मामलों को छोड़कर सभी परकार के आवाजाई पर रोक लगाई जाई इसके लिए पुलिस बल की तैनाती करते हुए ये सारी चीज सुनिसित करने के लिए डी जी पी को आदेश दे दिया जा चुका है हमने राज के आपसरों को यह भी आदेश दिया है कि राज के जिन छेत्रों में अभी संक्रमन नहीं हो पाया है उन छेत्रों में संक्रमन फैलने से रोकने के लिए सभी आवज़सक कारवाई सुनिसित की जाए साथ ही यह भी आदेश दिया है संदीक संभावित संक्रमन वाले छेत्रों पर नजदी की निग्रानी रखी जाए तथा उन छेत्रों में टेस्टिंग कारे को तेजी किया जाए तीन मैं को लोगडाउन समाप होने से पूरू लोगडाउन बढ़ाने के मामले में केंद सरकार द्वारा जो निर्देश निर्देश दिया जाएगा उसकी समिख्षा कर हम जार्खन की इस्तिती के आलोग में करेंगे तादरनसार आवजशक नेड़ने हम लोग लेंगे ग्रामीन छेत्रों में रोजगार के आवसरों का सिर्जन करने के लिए एक कारी योजना तेयार की जा रही है जिसके साथ ग्रामीनों को रोजगार उप्लाब्द कराने का इस दिसा में आवसरों कारवाई की जानी है यह जरूरी है कि लोग डाउन की स्तिती में गरिबों की आई सुनिसित हो वे अपने परिवार का भारन पोशिन कर पाए आज प्रधान मंत्री जी ने पोस्ट लॉक डाउन की हालात में क्या आवशक सुधार किये जाए कि चर्चा पर भी बल दिया है उनका आसाय संभवता उन आर्थिक सुधारों को लेकर है जिस देश में आर्थिक गतिविदियों को बल मिल सके लेकिन इस काम में यह भी सुनिशित किया जाना अवशक होगा कि यह सुधार देश के गरीब किसानों के हीत में हो गरीब किसानों यह मजदुरों की आमदनी बढ़ाने वाले हर आर्थिक सुधारों का हमारी सरकार समर्थन करेगा धन्यवाद देखिए अब लगभग पूरा राची और जीलों के अपिक्छा ज़्यादा चौक चौक करने के साथ बंद किये जाएंगे जहां मुखरूप से हिंद पिडी तो पूरा का पूरा सियार पेप के जिम्मे में रहेगा आवशकता अनुसार सियार पेप की जहां उप्रब्दता महसूस होगी राची जीले के अंदर वहां उनका सहयोगी जाएगा उसरे बिकल्ब के अपने बात करें बेदेगे पूरा के सांसर्द जोक्सला के स्पीकर से बात हो गई है देखे लॉकडाउन का आदेश इस पिकर ने नहीं दिया है यह भारत सरकार ने दिया है और भारत सरकार के आदेशों का अनुपालन राइस सरकार कर रही है आज नियमावनुसार बिना उस आदेश को बदले मैं समझता हूँ यह कायरे करना केंदर सरकार के दिशा निर्देशों का उलंगन करता है देखे वो भारत सरकार का विसे है हम इस पर अभी कोई बात नहीं करना चाहेंगे लेकिन हमने कल ही इस विसे पर पत्र लिखके मानने प्रदानमंतिजी को अउगत करा दिया है और इस पत्र को आज के इस वीडियो कॉन्फिरेंसिंग का हिस्सा मानते वे हमने उनको पत्र लिखा है जो पत्र आपको उपलब्ध हो जाएगा और इस विसे पर हमने मारदर्सन मांगा है और वो ये भी जानते हैं कि कई राज ये काम कर रहे हैं उसके बावजूद केंदर सरकार मौन है आखिर क्यों आखिर क्यों आप उज़र से भी जानने का प्रयास किजिए हम अगर ऐसे ही सब चुप चाप चलेगा तो मैं समझता हूं कि ये जो इस तरीके से हो रहे हैं ये कानून का केंदर सरकार का दिसार देसों का उलंगन है और इसके लिए और भी फोरम है हम लोग उस विसे पर आगे बढ़ेंगे हमने कहा है कि हम दुसरे विकल्प का भी हम सहरा ले सकते हैं जो रख पड़ेगा तो कल हम कोड़ भी जाएंगे मित्रों थोड़ा सा आप बात को ऐस तरीके से लिजिए कि आप अगर कहीं बाल कटाते हैं तो बाल का टुकड़ा आपके सट पे नहीं लगेगा ऐसा संभव है आज ये ऐसी चीज़ है आज वहां लोगों को इलाज नहीं भी किया जाए ये भी मानौता का खिलाब आज एन केन परकारे पूरे राज की निगाहे और राज की स्वास्त विवस्था आज पूरी तरीके के सरकार के कंदे पर है आज जिस तरीके से चीज़ें आप देख रहे हैं इतना आसान नहीं है आज हमारे स्वास्त कर्मी अपने जान जोखिम में डाल कर ये कार कर रहे हैं आज आपको ऐसे इस्तिती पर ऐसे चीजों को हमें गर मैसूस होना चाहिए कि आज पूरा रिस्क के साथ लोग काम कर रहे हैं और पॉजिटिव काम कर रहे हैं आज कुछ न कुछ ऐसी चीटपिट चीजें होंगी जरूर जहां लोग नहीं बताते हैं कि मैं संक्रमित हूँ और वहां उसका इलाज होता है इलाज करके चले जाते हैं पता चला वो संक्रमित निकली और पता चला जो उनका इलाज किया वो भी संक्रमित होगे ये तो एक कहा जाए कि इसको हम कैसे कह सकते हैं ये आप लोग खुद भी अपने अस्तर से इसका आकलन कीजिए लेकिन मैं ये समझता हूँ कि ऐसे इस्तिती पे जो लोग हमारे स्वास सेवा पर विश्वास रखते हैं मैं उनको भी विश्वास जिलाता हूँ कि हर संभव राज की स्वास विवस्था उनके साथ मजबूती के साथ ख़़ा रहेगा जाच क्या दाइरा में बिल्कुल बिल्कुल जाच की विवस्थ जाच जितना अधिक हो सके हमारा प्रयास है राज का सवा तीन करोड़ अगर जनता है तो सवा तीन करोड़ जनता हो जाच हो ये परयास हो तभी हम एक बैतर विकल्प की और जा सके है तरह कि जायतों की जितना प्रवाद कर जो पतीस दाच की पिरना हो जो लोगो तो बातने केचा वो रासी भी देए बिल्कुल हो उनके खाते में वो रासी है